कुमार। अरविंद केजरीवाल के मामले में भी गिरफ्तारी, जेल और बेल का खेल शुरू हो गया। प्रोसेस is punishment, प्रक्रिया ही सजा है। वही खेल जिसकी जाल से आज तक उमर खालिद नहीं निकल सका। आज सुप्रीम कोर्ट में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की याचिका पर सुनवाई होनी थी। केजरीवाल ने अपनी याचिका वापस ले ली। Justice M M Sundresh, justice Sanjiv Khanna और जस्टिस बेला त्रिवेदी की स्पेशल बेंच के सामने यह मामला आया था। केजरीवाल के वकील ईडी की कोर्ट के सामने अपनी याचिका पेश करेंगे। हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी के समय भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा था, पहले हाई कोर्ट जाइए, तो यह सब कारण रहा होगा। कानूनी प्रक्रियाओं के मामले में आप हमारा दूसरा वीडियो जरूर देखिए, क्या-क्या अपडेट होता है हम उसमें बताएंगे। देखिए क्या-क्या अपडेट होता है हम उसमें बताएंगे। लेकिन इस वीडियो में ईडी और उसके छापों और उसकी राजनीति के बारे में बात करना चाहते हैं। इन मामलों में अक्सर लोगों की राय पढ़ता रहता हूं। कई लोग भगवान को याद कर लेते हैं, वो इंसाफ कर देगा, मगर लोकतंत्र में इंसाफ संस्थाएं करती हैं, आप जनता की भागीदारी और चौकस निगाहों से होता है। भगवान कुछ नहीं करते हैं। रूस और चीन में भी भगवान होंगे, मगर वहां एक बार लोकतंत्र गया तो गया हमेशा के लिए। जब भरोसा हिलता है तो कब कौन सी ईंट कहां से खिसक जाएगी और इमारत धंस जाए पता भी नहीं चलता। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी भ्रष्टाचार से लड़ाई नहीं है, भ्रष्टाचार के नाम पर विपक्ष को खत्म कर देने की कोशिश है। अगर भ्रष्टाचार से लड़ाई होती तो आज चुनावी चंदे के बॉन्ड के मामले में छापे पड़ रहे होते, उन कंपनियों की जांच हो रही होती, बड़ी-बड़ी कंपनियों के सीईओ गिरफ्तार हो रहे होते, उनसे पूछा जा रहा होता कि ईडी के छापे के बाद भी उन्होंने कई सौ करोड़ का चुनावी चंदे का बॉन्ड खरीदा, इतना पैसा कहां से आया? इसका पूरा हिस्सा या बड़ा हिस्सा बीजेपी को दिया। क्या यह पैसा घूस के रूप में दिया गया? बीजेपी के भीतर छापा पड़ रहा होता और मोदी सरकार के मंत्री गिरफ्तार हो रहे होते, क्योंकि इससे तो ईडी की बची खुची विश्वसनीयता भी समाप्त हो जाती है। उसके छापे के बाद कोई कंपनी उसी पार्टी की सरकार को चंदा दे दे जिसके अफसरों ने छापे मारे हैं, तो कैसे नहीं संदेह होगा कि मुकदमे से बचने के लिए पैसा दिया होगा। इसी लेन देन के मजबूत आधार पर सुप्रीम कोर्ट ने चुनावी चंदे के कानून को खत्म कर दिया, अवैध और असंवैधानिक बताया। आगे बढ़ने से पहले हम ये उदाहरण आपके सामने रखना चाहते हैं।
ताकि उन लोगों को जवाब मिल सके जो ये कहते हुए नहीं थक रहे कि ईडी ने गिरफ्तार किया है। तो न्यायिक प्रक्रिया पर भरोसा करना चाहिए। हम इस वीडियो में बात करेंगे कि क्या आज की ईडी राजनीतिक मामलों में भरोसे के लायक है। जहानवी रेड्डी की यह खबर देख लीजिए, स्क्रोल न्यूज मिनट में छपी है। अरबिंदो फार्मा के मालिक पी शरद चंद्र रेड्डी इसी आबकारी नीति के मामले में सरकारी गवाह बन गए हैं, जिसमें केजरीवाल को गिरफ्तार किया गया है और मनीष सिसोदिया कई महीनों से जेल में हैं। इस आदमी को जब ईडी ने गिरफ्तार किया तो उसके 5 दिनों के बाद 5 करोड़ का चुनावी चंदे का बॉन्ड खरीदा और बीजेपी को दिया। इसी मामले में के कविता भी ईडी द्वारा गिरफ्तार कर ली गई हैं। के कविता विधान पार्षद हैं तेलंगाना में और पूर्व मुख्यमंत्री केसीआर की बेटी हैं। शरद चंद्र रेड्डी को 10 नवंबर 2022 को गिरफ्तार किया गया था। उसके बाद इसकी कंपनी बीजेपी के लिए 5 करोड़ का बॉन्ड खरीदती है। इसके अलावा सरकारी गवाह बन जाने के बाद रेड्डी ने बीजेपी को 25 करोड़ रुपए का चंदा दिया है। इस कंपनी ने कुल 52 करोड़ का बॉन्ड खरीदा, जिसमें से 34.5 करोड़ बीजेपी को गया। कंपनी ने 15 करोड़ बीआरएस को भी दिया है। इन पर आरोप है कि इन लोगों ने विजय नायर के जरिए आम आदमी पार्टी को कथित रूप से 100 करोड़ की रिश्वत दी और इसका इस्तेमाल गोवा के चुनाव में हुआ। शरद चंद्र रेड्डी के अलावा दो अन्य सरकारी गवाह बन चुके हैं।
कहने का मतलब यह है, एक आरोप तो अरविंद केजरीवाल जी की आम आदमी पार्टी पे है कि मनी ट्रेल नहीं है, ईडी मनी ट्रेल नहीं दिखा पा रही कि पैसा आम आदमी पार्टी के पास आया। मनी ट्रेल तो भारतीय जनता पार्टी तक पहुंच रहा है, इलेक्ट्रॉनिक मनी ट्रेल है, साबित है। अगर ईडी कहती है औरबिंदो फार्मा के शरत रेड्डी ने हवाला किया, पीएमएलए किया, मनी लॉन्ड्रिंग किया, तो उनका पैसा तो सीधा-सीधा भारतीय जनता पार्टी के पास 30 करोड़ रुपए आया। प्रोसीड्स ऑफ क्राइम तो भारतीय जनता पार्टी के पास जा रहा है, सबूतों के साथ जा रहा है, सुप्रीम कोर्ट के हवाले से आ गई ये बात, और आरोपी अरविंद केजरीवाल को बनाया जा रहा है। मनी ट्रेल भारतीय जनता पार्टी तक जा रही है। मैं नहीं जानता कि कोर्ट आज इन चीजों को देख रहे हैं या नहीं देख रहे हैं, मगर जनता ये सब देख रही है। ये चीजें सब पब्लिक डोमेन के अंदर है। मैं भारत की जनता से हाथ जोड़ के निवेदन करूंगा और भारतीय जनता पार्टी के समर्थकों को खास तौर पर निवेदन करूंगा, जो कल से अरविंद केजरीवाल को गाली दे रहे हैं, जो खुशियां मना रहे हैं, लड्डू बांट रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के कुछ समर्थक कि अरविंद केजरीवाल को जेल भेज दी। आप जरा ये भी देख लीजिए कि ये पैसा तो भारतीय जनता पार्टी की तिजोरी में आया है।
आप ये नैतिकता का सवाल भारतीय जनता पार्टी से पूछ नहीं पाएंगे, मुझे मालूम है, मगर आप ये सोचिएगा मन में कि खुशियां तो आप अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी की मना रहे हैं और पैसा भारतीय जनता पार्टी को मिला है। बहुत बहुत धन्यवाद।
दो साल से ईडी शराब के मामले में रिश्वत की जांच कर रही है, है। एक कंपनी उसके छापे के बाद 5 करोड़ का बॉन्ड खरीदकर बीजेपी को देती है, सरकारी गवाह बनकर 25 करोड़ का चंदा देती है। क्या ईडी को पता नहीं चला होगा? जब उसे 100 करोड़ की लेन देन का पता चल जाता है तो कंपनी बीजेपी को 34 करोड़ रुपए बॉन्ड के रूप में दे रही है, क्या पता नहीं चला होगा? अब इसी मामले में रिश्वत गया है या नहीं, व्यापक प्रश्न बन जाता है। लोग कह रहे हैं कि ईडी ने गिरफ्तार किया है, कानून पर भरोसा करना चाहिए। भरोसा करने के अलावा विकल्प क्या है? क्या केजरीवाल कानून पर भरोसा नहीं कर रहे? भरोसा तो किया ही जा रहा है। सवाल है कि क्या ईडी भरोसा हासिल कर पा रही है? उसके कितने ही ऐसे केस में कुछ भी नहीं निकला, सिवाय इसके कि कुछ लोगों को, खासकर विपक्ष के नेताओं को लंबे समय तक जेल में रहना पड़ा। इसलिए अगर यह भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई होती तो इसी बात को लेकर ईडी बीजेपी के दफ्तर में छापे मार रही होती कि जिस कंपनी पर वह मनी लॉन्ड्रिंग के तहत छापे मार रही है, वह कंपनी बीजेपी को 34 करोड़ रुपए कैसे दे रही है? कहीं कोई रिश्वत तो नहीं ले रहा है। कोई भी तटस्थ जांच एजेंसी इस सवाल को क्या छोड़ सकती थी? इसलिए अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी भारत के लोकतंत्र के लिए बेहद खतरनाक संकेत है। बड़ी बात है, उनकी राजनीति से, उनके पूर्व बयानों से असहमत होने वाले नेताओं, सामाजिक कार्यकर्ताओं, लेखकों ने भी इस खतरे को समझा और केजरीवाल की गिरफ्तारी की निंदा की है। योगेंद्र यादव से लेकर प्रशांत भूषण तक ने इसकी निंदा की, जबकि दोनों केजरीवाल से घोर मतभेद रखते हैं। बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी, तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने गिरफ्तारी की निंदा की है। शरद पवार ने निंदा की है और शिवसेना उद्धव की सांसद प्रियंका चतुर्वेदी से लेकर बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने गिरफ्तारी को लेकर कड़े बयान जारी किए हैं। राहुल गांधी ने ट्विटर पर बयान जारी करते हुए लिखा है, डरा हुआ तानाशाह एक मरा हुआ लोकतंत्र बनाना चाहता है। मीडिया समेत सभी संस्थाओं पर कब्जा, पार्टियों को तोड़ना, कंपनियों से हफ्ता वसूली, मुख्य विपक्षी दल का अकाउंट फ्रीज करना भी असुरी शक्ति के लिए कम था, तो अब चुने हुए मुख्यमंत्रियों की गिरफ्तारी भी आम बात हो गई है। इंडिया इसका मुंहतोड़ जवाब देगा।
कई लोगों ने याद दिलाया कि कांग्रेस के खिलाफ केजरीवाल ने कितने हमले किए, कांग्रेस की सरकार चली गई, नरेंद्र मोदी देश की राजनीति में आ गए, उनके लिए रास्ता बन गया। तब जब केजरीवाल कांग्रेस के खिलाफ हमले कर रहे थे, उस समय भारत का लोकतंत्र इस हाल में नहीं पहुँचा था जो आज है। तब रामलीला में धरना दिया जा सकता था, नए लोग मिलकर नई पार्टी बना सकते थे और पुरानी पार्टी को चुनौती दे सकते थे। आज हालात अलग हैं। कांग्रेस ने इसे सही पहचाना कि यह सवाल पुराने हिसाब का नहीं है, यह सवाल है भारत के लोकतंत्र के उस भविष्य का जिसके मैदान में विपक्ष की एंट्री कई तरीके से बंद कर दी जा रही है। प्रधानमंत्री मोदी को इस बात से भी फर्क नहीं पड़ता है कि चुनावी चंदे के बॉन्ड के मामले में साफ दिख रहा है कि ईडी का छापा पड़ा है, उसके बाद कंपनियाँ बीजेपी को चंदा दे रही हैं। एक दो करोड़ नहीं, एक लाख पचास हजार नहीं, कई सौ करोड़ रुपए का चंदा दे रहा है, जिसने कसम खा लिया है कि रुपए का चंदा दे रही है। जिस ईडी ने गिरफ्तार किया है वह निष्पक्ष है, राजनीतिक नहीं है। यह वही कह सकता है जिसने कसम खा लिया है कि कुछ भी हो जाए हम गलत को गलत नहीं कहेंगे, भले ही भारत का लोकतंत्र समाप्त हो जाए। बीजेपी ऐसा कह सकते हैं क्योंकि वे अपनी पार्टी तो छोड़ेंगे नहीं, मगर बीजेपी के लिए कहने वाले सामाजिक कार्यकर्ता, बुद्धिजीवी और पत्रकार चालाक लोग हैं। वे इन कुतर्कों से बीजेपी में सेट होना चाहते हैं ताकि मलाई खा सकें। बीजेपी के कार्यकर्ताओं को ऐसे लोगों से सतर्क रहना चाहिए। कार्यकर्ता जानता है अगर राजनीति में पुलिस का इस्तेमाल बढ़ा, जाँच एजेंसियों का इस्तेमाल बढ़ा तो राजनीति खत्म हो जाएगी। हो सकता है आज बीजेपी सुरक्षित है, लंबे समय तक सुरक्षित रहे, सत्ता में रहे, लेकिन जब मैदान में कोई विरोधी नहीं होगा, रूस जैसा भारत हो जाएगा, तब उन कार्यकर्ताओं को भी राजनीति में क्या मजा आएगा? यह सवाल बीजेपी और आरएसएस के कार्यकर्ताओं से पूछा जाना चाहिए कि क्या वे ऐसे बियाबान में राजनीति करना चाहते हैं जहाँ केवल रेत ही रेत नजर आए, कोई पेड़ नजर ना आए? क्या वे ऐसे नेता के पीछे खड़े होना चाहते हैं कि पूरी राजनीति का जहाज खाई में ले जाकर गिरा दिया जाए और खुद को कुर्सी पर अजर अमर घोषित कर दिया जाए? तब फिर उन्हें यह कहना छोड़ देना चाहिए बीजेपी के कार्यकर्ताओं को कि वे सत्ता के लिए राजनीति नहीं करते हैं। आज उनकी सरकार के दौर में भारत में लोकतंत्र के खत्म हो जाने और तानाशाही के नए रूप की स्थापना की बात हो रही है। उनकी सरकार नहीं तो वे तमिलनाडु के राज्यपाल आर एन रवि की हरकतों को देख लें। मंत्री को शपथ नहीं दिलाते, अपने से मंत्री को बर्खास्त कर देते हैं। कोर्ट फटकार रहा है मगर कोई सुधार नहीं हो रहा। बीजेपी के कार्यकर्ताओं और समर्थकों को यह समझना होगा कि यह भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई नहीं है कि आप यह कहकर निकल जाएँ कि सब तो करते हैं तो हम अपनी पार्टी को क्यों गलत कहें। यह लोकतंत्र को मिटा देने की जिद है, सनक है।
गंदा खेल खेला, आज उन्हें अपने कर्मों की सजा मिल रही है। हम सभी को देश की न्याय प्रणाली पर पूरा भरोसा है। भ्रष्टाचारियों की जगह सिर्फ और सिर्फ जेल में है। आपको याद होगा कोविड के समय यही हर्षवर्धन थे जो रामदेव की एक फर्जी दवा कोरोनिल के लॉन्च में चले गए, जिसके खिलाफ इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने केस कर दिया। जिस दवा को भारत सरकार अपनी सूची में शामिल नहीं कर सकी, उस दवा को लॉन्च करने गए थे। ये उस हर्षवर्धन का कर्म था जो आज केजरीवाल को उनके कर्मों की याद दिला रहे हैं। और जिस रामदेव की दवा के लॉन्च के लिए गए थे, उस रामदेव को सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है, हर्षवर्धन को देखना चाहिए। न्यायपालिका पर इतना विश्वास है हर्षवर्धन को, तो सुप्रीम कोर्ट के फैसले का रामदेव के मामले में जो फैसला आया है स्वागत करना चाहिए। कहना चाहिए कि रामदेव को नकली दावे नहीं करने चाहिए थे, रामदेव विश्वास पात्र नहीं है, उन्होंने लोगों को ठगा है, सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें सही पकड़ा है। अब रामदेव ने बिना शर्त माफी मांगी है, कहा है दोबारा ऐसा काम नहीं करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने 2 अप्रैल को उन्हें हाजिर होने के लिए कहा था, कोर्ट की अवमानना कर रहे थे, अब जाकर माफी मांग रहे हैं। डॉक्टर हर्षवर्धन केजरीवाल के सामने दिल्ली की जनता का विश्वास हासिल नहीं कर सके, अब तो उनका टिकट भी कट गया है। अरविंद केजरीवाल ने लोकतंत्र के मैदान में बीजेपी को 3 बार हराया है। 2015 से 2024 आ गया, केजरीवाल का विकल्प बीजेपी को नजर नहीं आता है। लेकिन इसके लिए केजरीवाल ने किसी बीजेपी वाले के घर पर बुलडोजर नहीं चलवाया, किसी को जेल नहीं भिजवाया, चुनाव के मैदान में लड़ा। कई बार उनकी ही राजनीति और उनके ही तरीके से लड़ने में समझौता करते हुए भी नजर आए, मगर किसी की गर्दन पर हाथ रखकर राजनीति नहीं की। इतना सा फर्क समझ जाएंगे तो दिख जाएगा कि जेल भेजकर बीजेपी क्या हासिल करना चाहती है।
तथा मैं भय या पक्षपात, अनुराग या द्वेष के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति संविधान और विधि के अनुसार न्याय करूंगा।
2 साल से यह पार्टी और इसके नेता जांच एजेंसियों की निगाह में हैं, बल्कि याद कीजिए तो जब से सरकार बनी है तब से हैं। कितने छापे बढ़े, कितने मामले दर्ज हो गए, लेकिन विधानसभा में बीजेपी केजरीवाल को नहीं हरा सकी, यह भी सच है।
हम लोग एक एक दिल्ली वाले के,
नरेंद्र मोदी की लहर का हर दौर गुजर गया, 10 साल गुजर गया, मगर वे इसी दिल्ली की जनता का विश्वास हासिल नहीं कर पाए।
दिल्ली के एक एक परिवार की जिंदगी में खुशहाली ला सकें, एक एक दिल्ली वाले की जिंदगी में थोड़ी सी राहत ला सकें।
दिल्ली को जी ट्वेंटी के पोस्टरों से भर दिया गया, फिर भी वे केजरीवाल का राजनीतिक विकल्प नहीं खोज सके, ना खुद बन पाए।
पिछले पांच साल में हम लोगों की यही कोशिश रही है।
दिल्ली सरकार के विधायकों पर ऑफिस ऑफ प्रॉफिट का लंबा मामला चला। फर्जी मामले में न्यायपालिका का समय बर्बाद किया गया। हर दिन गोदी मीडिया चलाता था। अब इतने विधायकों की सदस्यता समाप्त होने वाली है, केजरीवाल की सरकार गिरने वाली है। 2 साल पहले आतिशी सिंह ने बताया कि केजरीवाल के विधायकों के खिलाफ 150 से अधिक मुकदमे दर्ज हुए, 42 विधायकों को जेल भेजा गया, बरी हुए।
इस तरह का हमला इस राजनीतिक पार्टी ने झेला है। उसमें केजरीवाल का नाम था। 18 मार्च को पहली बार ईडी ने कहा कि केजरीवाल भी षड्यंत्र में शामिल है, लेकिन लाइव लॉ से हमें एक और जानकारी मिलती है। 22 मार्च को जब हाईकोर्ट में बहस हुई तब ईडी की ओर से एएसजी एसवी रवि ने कहा, हमने कब कहा है कि गिरफ्तार करेंगे, हम पूछताछ के लिए बुला रहे हैं, गिरफ्तार हो भी सकते हैं और नहीं भी, अभी तो उनका नाम एफआईआर में भी नहीं है। इसी आधार पर ईडी की तरफ से कहा जा रहा था कि याचिका नहीं सुनी जानी चाहिए क्योंकि इस मामले में केजरीवाल का कोई लेना देना नहीं, लोकस स्टैंडाई नहीं, वो एफआईआर में नामजद नहीं है। और वकील के इस बयान के कुछ घंटे के बाद केजरीवाल को गिरफ्तार कर लिया जाता है। जिस व्यक्ति का नाम एफआईआर तक में ना हो वह कुछ घंटे बाद अरेस्ट होता है, 2 साल से चल रहे केस में। और कहा जा रहा है न्यायिक प्रक्रिया पर भरोसा कीजिए, ईडी ने गलत नहीं किया होगा, कम से कम भ्रष्टाचार तो अभी साबित नहीं हुआ है, तो कैसे उन्हें भ्रष्टाचारी कह दिया जा रहा है।
ईडी का उपयोग करके एक विपक्षी दल के राष्ट्रीय नेता को गिरफ्तार करना एक ऐसे केस में जिसमें दो साल की इन्वेस्टिगेशन के बाद भी एक रुपए की भी recovery of proceeds of crime नहीं हुई है, एक ऐसे केस में गिरफ्तार करना जहाँ पर आज तक ईडी कोर्ट्स के सामने कोई भी सबूत नहीं रख पाई है, सिर्फ और सिर्फ ये दिखाता है कि ये भारतीय जनता पार्टी का डर है।
मनी लॉन्ड्रिंग खतरनाक होता जा रहा है, इसके प्रावधानों को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई है। एक बार कोर्ट ने सही करार दे दिया। रिटायरमेंट से 2 दिन पहले जस्टिस खानविलकर ने फैसला दिया था कि ईडी गिरफ्तारी से पहले एफआईआर की कॉपी नहीं दिखाएगी, अनिवार्य नहीं है, जिसे ईडी की शब्दावली में ईसीआईआर कहते हैं। तत्कालीन जस्टिस रमना ने इस फैसले की समीक्षा के आदेश दे दिए। जस्टिस खानविलकर को रिटायरमेंट के बाद लोकपाल बना दिया गया और अब लोकपाल ने तृणमूल सांसद महुआ मोइत्रा के खिलाफ रिश्वत के बदले सवाल पूछने के मामले में एफआईआर दर्ज करने के आदेश दिए। सीबीआई ने एफआईआर दर्ज कर दिया है। तो ये लिंक समझिए। आज भरी अदालत में कपिल सिब्बल ने जो कह दिया वो याद रखिए। सिब्बल ने कहा कि जब इस अदालत का इतिहास लिखा जाएगा यह दौर स्वर्ण काल नहीं कहलाएगा। कितनी बड़ी बात सिब्बल ने अदालत के सामने कह दी। जिन लोगों को लग रहा है कि हर कोई इस दौर में चुप है वो गलत हैं। कपिल सिब्बल जैसे लोग जोखिम उठा रहे हैं, भरी अदालत में उस सच को बयान कर रहे हैं जो सबको दिख रहा है। सिब्बल बीआरएस की नेता के कविता की गिरफ्तारी का विरोध कर रहे थे, ईडी ने उन्हें गिरफ्तार किया है। कपिल सिब्बल उनके वकील हैं। बेंच ने जब मामले को ट्रायल कोर्ट में भेज दिया तब सिब्बल ने यह टिप्पणी कर दी। जिस तरह जांच एजेंसियों का इस्तेमाल विपक्षी दलों के खिलाफ हो रहा है, एक ही रास्ता है कि चुनाव आयोग इसे चुनाव तक के लिए कम से कम रोक दे। 2 साल से इस एजेंसी से शराब के मामले में जांच पूरी नहीं हुई।
क्या अनंत काल तक के लिए नेता जेल में रहेंगे? मनीष सिसोदिया को कितने समय से जेल में बंद रखा गया है? क्या वही हाल केजरीवाल का भी किया जाने वाला है? लगता तो ऐसा ही है। इसी 20 मार्च को सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस संजीव खन्ना और जस्टिस दीपांकर दत्ता की बेंच ने ईडी को फटकार लगाई। कहा कि बार-बार पूरक चार्जशीट दायर कर जमानत को रोकने की यह कोशिश अच्छी नहीं है। ईडी अनिश्चित काल तक के लिए जांच करती रहती है और बिना सुनवाई के ही आरोपी को जेल में रखने की परिपाटी अपनाई जा रही है। इस पर तो आप ध्यान दें, यह कोर्ट ने कहा है। उसी ईडी के बारे में जिसकी गिरफ्तारी पर लेक्चर दिया जा रहा है कि ईडी एक निष्पक्ष संस्था है, उस पर भरोसा रखना चाहिए। इसलिए केजरीवाल।